अश्वगंधा सफेद मूसली शतावरी के फाइदे अश्वगंधा सफेद मूसली और शतावरी का प्रयोग लोग अक्सर सर्दियों के मौसम में करते हैं अश्वगंधा जहां शरीर को मजबूत करता है और वजन बढ़ाने में मदद करता है शतावरी प्रजन प्रक्रिया और पाचन में मदद करता है वहीं सफेद मूसली लंबे समय तक पुछ सर्जन को बनाए रखने में मदद करती है अश्वगंधा और शतावरी दोनों ही विशेश पौधों की जड़ों से प्राप्त किये जाते है शतावरी के बारे में कहा जाता है कि इसमें 100 जड़े होती है वहीं शतावरी और अश्वगंधा का प्रयोग मुख्यरूप से खून साफ करने के लिए किया जाता है और सफेद मूसली कोलेस्ट्रोल और ट्राइगलिसराइड्स के स्तर को कम करता है जानते हैं इनके फाइदे शतावरी के फाइदे शतावरी के सेवन से महिलाओं के प्रजन तंत्र को मजबूती मिलती है शतावरी महिलाओं के स्तर में दूद बढ़ाने में मदद करता है शतावरी का सेवन महिलाओं के हार्मोन को नियंत्रित करता है अश्वगंधा के फाइदे, अश्वगंधा के सेवन से कोलेस्ट्रोल और ट्राइगलिस्राइड्स के स्तर को कम किया जा सकता है, जो लोग अपना वजन बढ़ाना चाहते हैं, उन्हें अश्वगंधा का सेवन करना चाहिए, अश्वगंधा के सेवन से खून साफ किया जा सक सफेद मूसली पुरुष बांजपन की समस्या को दूर करने में मदद करती है। अश्वगंधा सफेद मूसली के क्या फायदे हैं। कमजोरी दूर कर बढ़ाती है शाररिक उर्जा, शाररिक उर्जा बढ़ाने में यह बहुत ही मददगार है। यही कारण है कि कही तरह की ताकत वाली आयूर्वेदिक दवाओं को तयार करने में सफेद मूसली का प्रयोग किया जाता है। बहुत से आयूश चिकितसक कमजोरी, आलस्य और तनाव जैसी समस्याओं में अश्वगंधा यानी सफेद मूसली का सेवन करने की सला देते हैं। सफेद मूसली शीगरप्तन के देशी इलाज में काफी मशूर है। कौच के बीज, सफेद मूसली और अश्वगंधा के बीजों को बराबर मात्रा में मिश्री के साथ मिलाकर बारीक चूर्ण बनाकर एक चम्मच चूर्ण सुबह और शाम एक कब दूद के साथ लेने से शीगरप्तन और वीर्य की कमी जैसी समस्याओं दूर हो जाती है। अश्वगंधा सफेद मूसली एक साथ खा सकते हैं क्या? ये दोनों ही आयूर्वेदिक जरी बुंती हैं, इसलिए किसी भी तरीके से नुकसान दायत नहीं है। आप इसका पावडर बनाकर एक साथ सेवन कर सकते हैं। ये आपकी कई समस्याओं के लिए लावदायक है।